Welcome to you all at my YouTube channel Study Time with S K. Hello, this is Sonali Kumari. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिसंबर 2022 टर्म एंड एग्जामिनेशन के हॉल टिकट के बारे में। आप देख सकते हैं कि हम इग्नू की ऑफिशियल वेबसाइट पे हैं और यहाँ पर अलर्ट सेक्शन के अंदर आपको ये लिंक दिखाई दे रहा है जो आपके हॉल टिकट का है, एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का है। देखिए, हालांकि ये जो लिंक जब से यहाँ पर अपलोड की गई है तब से ही थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम आ सकता है हॉल टिकट को डाउनलोड करने में। मैं अभी आपको दिखा देती हूँ। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे इसके बाद आपको कम से कम दो से तीन मिनट वेट करना पड़ेगा, जिसके बाद ही नया इंटरफेस आपके पास ओपन होगा। तो हम थोड़ा सा इंतज़ार कर लेते हैं और कुछ बातें कर लेते हैं। I hope कि आपका जो exam का प्रिपरेशन है वो काफ़ी अच्छा हो रहा होगा। आप अपने exam के प्रिपरेशन को कुछ और चीज़ें इंक्लूड करके और बेहतर बना सकते हैं। आप इसके अंदर इंक्लूड कर सकते हैं कुछ टेस्ट के क्वेश्चंस, कुछ रिवीजन के नोट्स जो आप अलग से बना करके रख लीजिए, जो आपको ऐसा लगे कि ये जो ये ये टॉपिक्स हैं जिन्हें आपको exam में एंटर करने से पहले एक बार देखना है, तो आप उन टॉपिक्स को एक जगह नोट डाउन करके रख लीजिए। इससे भी आपको हेल्प मिलेगी जब आप रिवाइज़ कर रहे होंगे, फाइनल एक रिवीजन कर रहे होंगे, उस वक्त आप इन टॉपिक्स को एक बार और देख पाएंगे। तो एक तो ये आप नोट बना करके साइड में रख लीजिए कि कौन-कौन से टॉपिक हैं जिनको आपको एक बार और देखने की ज़रूरत है। साथ ही जो क्वेश्चंस की मैं बात कर रही थी कि कुछ क्वेश्चंस को इंक्लूड कीजिए, तो आप वो डिफरेंट चैनल्स पे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के वीडियोस हैं, हमारे चैनल पे भी डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के वीडियोस हैं, जहाँ पर मैं सिर्फ आपको क्वेश्चन प्रोवाइड करती हूँ। मैं बहुत ही कम ये प्रयास करती हूँ कि आपको मैं उनके साथ सॉल्यूशन भी प्रोवाइड करूँ, क्योंकि जब आप हमारे क्वेश्चंस को देखेंगे और उसके आंसर्स खुद ढूंढेंगे अपने कोर्स बुक के अंदर, तो आप दो तीन चीज़ें एक्स्ट्रा वहाँ पर पढ़ पाएंगे कि अच्छा ये चीज़ भी है इसके अंदर, इस चीज़ को भी मैं अपने आंसर में इंक्लूड कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। तो यहाँ पर ये चीज़ आपको हेल्प करेगी कि आप अपने कोर्स बुक के थ्रू ही अपने आंसर तक पहुँचेंगे। तो इसीलिए मैंने सिर्फ आपको क्वेश्चंस प्रोवाइड किए हुए हैं, तो आप उन क्वेश्चंस को एक बार ज़रूर देख लीजिएगा और बहुत ही हेल्पफुल है वो क्वेश्चंस। बीते दिनों के जितने भी एग्जाम्स हुए हैं बहुत ही हेल्प किया उन क्वेश्चंस ने स्टूडेंट की, तो I hope कि आपकी भी हेल्प होगी उन क्वेश्चन से और आप भी अच्छा स्कोर कर पाएंगे। बात करें अगर हम F S T one, B S H F one zero one या फिर B E V I one eight one की, जो एम सी क्यू बेस्ड इनके एग्जाम्स होते हैं, तो इस तरीके के जो भी exam होते हैं जो ओ एम आर सीट पर होने वाले होते हैं, जिनमें आपको ऑप्शंस दिखते हैं क्वेश्चन को करने के लिए, वहाँ पर जब आप अपने कोर्स बुक को पढ़ते हैं तो वहाँ पर फैक्ट आपको सेम लाइन में मिल जाता है, कोई कन्फ्यूजन नहीं होता। उस वक्त तो आपको लगता है कि आपको सभी चीज़ें अच्छे से याद हैं, लेकिन जब आप उसी क्वेश्चन को एमसीक्यू बेस्ड देखते हैं, ऑप्शंस के साथ देखते हैं, तो आपको कन्फ्यूजन स्टार्ट हो जाती है कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो इसके लिए आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। आप डिफरेंट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के वीडियोस हैं हमारे पास, एमसीक्यू की सीरीज़ हैं डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज़ की, आप उन सीरीज़ को देखिए। इससे आपको एक तो ये प्रैक्टिस हो जाएगी कि किस तरीके से आपको करेक्ट आंसर को टिक करना है। आप एलिमिनेशन मेथड का यूज़ कर पाएंगे, आप ये देख पाएंगे कि किस तरीके से क्वेश्चन से आंसर को निकालना है या जो भी फैक्ट आप जानते हैं उससे उस फैक्ट को आपको ड्रॉ कर पाएंगे। वहाँ पर देखिए अब जा कर के ये हमारे पास पेज ओपन हो चुका है।
तो ये इस तरीके का इंटरफेस होगा आपके पास जब आप अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड करेंगे। आपको यहाँ पर अपना इनरोलमेंट नंबर डालना है, यहाँ पर डालना है अपना प्रोग्राम और इस प्रोग्राम को आप ड्रॉप डाउन से सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए मैं एक बार आपको करके दिखाती हूँ। देखिए ये वो प्रोग्राम्स हैं जिनके लिए एडमिट कार्ड रिलीज़ कर दी गई है इग्नू की तरफ से। आपको जस्ट अपना प्रोग्राम को यहाँ से इस तरीके से सिलेक्ट करना है। देखिए सेलेक्ट हो गया। इसके बाद इनरोलमेंट नंबर डाल के आप सबमिट करेंगे तो आपके पास आपका अपना एडमिट कार्ड ओपन हो जाएगा। आपको उस एडमिट कार्ड को डाउनलोड करना है और उसकी एक हार्ड कॉपी प्रिंट आउट निकलवा लीजिएगा और उसको लेकर के आपको अपने exam सेंटर पे जाना है। अपने हॉल टिकट के साथ आपको और क्या-क्या लेकर के जाना है, आपको ले जाना है इग्नू का जो आईडी कार्ड मिलता है वो आईडी कार्ड अपने साथ लेकर के जाएंगे। जितना भी पेन, पेंसिल, जो भी चीज़ें आपको exam hall में लगने वाली हैं वो सारी चीज़ें आप अपना खुद का पर्सनल लेकर के जाइएगा, ठीक है। अपने प्रिपरेशन को अच्छे से रखिए और ये जितनी भी इसेंशियल चीज़ें हैं जो आपको exam सेंटर में ज़रूरत पड़ेंगी, चाहे वो स्केल है या कैलकुलेटर है कुछ कोर्सेज़ के लिए, तो आप इन सभी चीज़ों को अपना खुद का कैरी करेंगे, ठीक है। तो इन चीज़ों का आप ध्यान रखिएगा। देखिए exam hall में भी कुछ स्ट्रेटजीज़ का आपको ख्याल रखना पड़ता है exam hall में एंटर करने के बाद कि किस तरीके से आपको अपने exam को अब पूरा दो घंटे या तीन घंटे जो मिला है उसको किस तरीके से निभाना है, किस तरीके से जो सारी चीज़ें आपने प्रिपरेशन की हैं उसको अब अपने आंसर शीट में किस तरीके से डालना है, इसके लिए भी मैंने एक वीडियो बनाया है। उस वीडियो की जो लिंक है वो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, उससे भी आपको बहुत हेल्प मिलेगी exam hall की स्ट्रेटजी को सेट करने में, ठीक है। और मैं कुछ आपको वीडियोस और प्लेलिस्ट दिखा देती हूँ जो आपकी exam में मदद कर सकें। हमारे ही channel study time with S K के प्लेलिस्ट सेक्शन में जब आप आएंगे तो आपको डिफरेंट कोर्सेज़ के इस तरीके के प्लेलिस्ट देखने को मिल जाएंगे। देखिए मैं आपको एक बार स्क्रॉल करके दिखा देती हूँ जो जो प्लेलिस्ट हमारे पास अवेलेबल है। एप्लीकेशन ओरिएंटेड कोर्सेज़ के भी सभी कोर्सेज़ के मैंने यहाँ पर प्लेलिस्ट बनाने की, उनके क्वेश्चंस बनाने की कोशिश की है। अगर कोई कोर्स छूटता है तो आप उसको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिएगा, मैं उसका भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का वीडियो अपलोड कर दूंगी। देखिए सिर्फ वीडियो देखने से नहीं होगा, आपको उसके साथ प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी, उसके आंसर्स खुद से लिखने पड़ेंगे, दो तीन बार रिवाइज़ करना पड़ेगा ताकि आप अपने exam में अच्छा परफॉर्म कर पाएँ। तो इन चीज़ों का आप ख्याल रखिएगा। लाइव सेक्शन में भी हमारे पास दो मॉक टेस्ट हैं, इन्हें भी आप देख सकते हैं। और जो भी नई न्यूज़ या फिर कुछ क्वेश्चंस होंगे मेरे पास, मैं उसे ज़रूर कम्युनिटी सेक्शन में डालने की कोशिश करूँगी ताकि आप वहाँ से भी अपने प्रिपरेशन को कंप्लीट कर पाएँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। और किसी भी कोर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो पाने के लिए आप हमें कोर्स कोड के साथ उस exam की डेट डाल के कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा ताकि हम उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो जल्द से जल्द आप तक पहुंचा सकें। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड। जय हिंद, जय भारत।